डॉक्टर स्री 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 श्री श्री श्रीव कुमार स्वामी जी हमारे बीच नहीं रहे। स्रीव कुमार स्वामी जी ने अपना संपुर्ण जीवन समाज सेवा में समर्पित कर दिया। भगवान बस्वेश्वन ने हमें सिकाया है काय कवे कैलास। अर्थात कठीन परिश्णम करते हुई अपना दाईत पर निभाते जाना भगवान सीव के निभास्थान कैलास धाम में होने के सवान है श्रीकुमार स्वामी जी इसी दर्शन के अन्युआई थे और उन्हों ने अपने 111 वर्षों के जीवनकाल में हजारों लोगों के सामाजिक, सहिक्षणिक और आर्थिक उत्थान के लिए कार्यक किया उनकी ख्याती एक ऐसे विद्वान के रुप में थी जीनकी अंग्रेजी, संस्कृत और कंडर भासाओं उपर अध्वुत पकड़ थी वह एक समाज सुधारक थे उन्होंने अपना पू हर तरह से कल्यान हो ये स्वामी जी के जीवन में प्रात्विक तरहती थी, सिद्ध गंगा मठ नियमित रुप से पशू और कर्शी मेलों का हयोजन करता था, मुझे कई बार परमपुजे स्वामी जी का आशिरवार प्राप्त करने का सौभाग मिला है, वर्ष 2007 में स्री स्र समारों के अफसर पर हमारे पुरवराश्परती डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम तुमकुर गये थे, कलाम साब ने इस मोके पर पुझे स्वामी जी के लिए एक कविता सुनाई थी, उन्होंने कहा, O my fellow citizens, in giving you receive happiness. In body and soul, you have everything to give. If you have knowledge, share it. If you have resources, share them with the needy. Use your mind and heart to remove the pain of the suffering and cheer the shared hearts. In giving, you receive happiness. Almighty will bless all your actions. डॉक्टर कलाम साब की यह कविता, स्री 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 शीवकुमार स्वामी जी के जीवन और सिद्ध गंगा मट के मिशन को सुन्दर धंग से प्रस्तुत करती हैं. एक बार फिर मैं ऐसे महापुरुष को अपने स्रद्धा सुमन हर्पित करता हूँ. मेरे प्यार देश वास्यों, 26 जन्वरी 1950 को हमारे देश में सम्विधान लागु हुआ. और उस दिन हमारे देश गंतंत्र बना. और कल ही हमने आन, बान, शान के साथ गंतंत्र दिवस भी बनाया. लेकिन मैं आज कुछ और बात करना चाहता हूँ. हमारे देश में एक बहुती महत्वपुन समस्ता है, जो हमारे लोकतंत्र का तो अभिन अंग है ही, और हमारे गंतंत्र से भी पुरानी है. मैं भारत के चुनाव आयोग के बारे में बात कर रहा हूँ. 25 जन्वरी को चुनाव आयोग का स्थापना दिवस था, जिससे राश्ट्रिय मतदाता दिवस National Waters Day के रूप में मनाये जाता है. भारत में जिस केल पर चुनाव का आयोजन होता है, उसे देखकर दुनिया के लोगों को आश्यर्य होता है. और हमारा चुनाव आयोग, जिस बखुबी से इसका आयोजन करता है, इसे देखकर प्रतेएक देश्वासी को चुनाव आयोग पर गर्व होना स्वाभावी है. हमारे देश में ये सुनिसित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाती है, कि भारत का प्रतेएक नागरिक, जो पंजीकृत मत दाता है, रजिस्टर मत दाता है, उसे बद्दान करने का आउसर मिले. जब हम सुनते हैं कि हिमाचल प्रदेश में समुद्रत और से 15,000 फिट की उंचाई वाले ख्षेतर में भी मत दान केंद्र स्थापित किया जाता है, तो अंडमान और निकोबार के द्विप समू में, दूर दराज के द्विपों में भी बाटिंग की विवस्था की जाती है और आपने गुजरात के विशे में जरूर सुना होगा, कि गीर के जंगल में, एक सुदूर ख्षेतर में, एक पोलिंग बूत, जो सिर्फ केवल एक मतदाता के लिए है, कल्पना कीजिए, केवल एक मतदाता के लिए, जब इन बातों को सुनते हैं तो चुनाव आयोग पर गर्व होना बहुत स्वाभाविक है, उस एक मतदाता का ध्यान रखते हुए, उस मतदाता को उसके मताधिकार का उप्योग करने का अवसर मिले इसके लिए, चुनाव आयोग के कर्मचारी के पूरी टीम, दूर दरास छेतर में जाती हैं, और वाटिंग की विवस्ता करते ह और यही तो हमारे लोक तंत्र की खुबसूरती है, मैं हमारे लोक तंत्र को मजूरूत करने का अंदिलंत्र प्रयास करने के लिए चुनाव आयोग के सरहना करता हूँ, मैं सभी राज्यों के चुनाव आयोग की, सभी सुरक्षा कर्मियों, अनक कर्मचारियों की भी सरहना क करता हूं जो मतदान प्रक्रिया में भाग लेते हैं और स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करते हैं इस साल हमारे देश में लोकसभा के चुनाव होंगे यह पहला अवसर होगा जहां 21 सदी में जन्मे युवा लोकसभा चुनाव में अपने मत का उपयोग क करेंगे उनके लिए देश की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेने का अफसर आ गया है अब वो देश में निर्णे प्रक्रिया के हिसेदार बनने जा रहे हैं खुद के सपनों को देश के सपनों के साथ जोडने का समय आ चुका है मैं युवा पिड़ी से अग्रह करता हू कि अगर वे मतदान करने के लिए पात रहें तो खुद को जरूर मतदाता के रूप में रेजिस्टर करवाएं हम में से प्रतेक को एहसास होना चाहिए कि देश में मतदाता बनना मत के अधिकार को प्राप्त करना और जीवन की महत्वपुन उपलब्दियों में से एक मतदान करना ये मेरा करतव्य है ये भाव हमारे भीतर पनपना चाहिए जीवन में कभी किसी भी कारण से अगर मतदान नहीं कर पाए तो बड़ी पीड़ा होनी चाहिए कभी कहीं देश में कुछ गलत होता हुए देखें तो दुख होना चाहिए हां मैंने वोट नहीं दिया इसका ही खामियाजा आज मेरा देश भुगत रहा है हमें इस जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए यह हमारी वृत्ति यह हमारी प्रवृत्ति बननी चाहिए यह हमारे संस्कार होने चाहिए मैं देश की जानी मानी हस्तियों से आगरह करता हूँ कि हम सब मिलकर वृटर रेजिस्ट्रेशन हो या फिर मद्दान के दीन वूट देना हो इस बारे में अभियान चला करके लोगों को जागरूप करें मुझे उमीद है कि भारी संख्या में युवा मतदाता के रूप में पंजिकरूत होंगे और अपनी भागीदारी से हमारे लोकतंत्र को और मजबोती प्रदान करेंगे मेरे प्यारे देश वाचियों भारत की इस महान धर्ती ने कई सारे महापुरूशों को जन्म दिया है और उन महापुरूशों ने मानवता के लिए कुछ अध्भूत अविश्मन ये कार्य किये हैं हमारा देश बहुरतना वसुंद्रा है ऐसे महापुरूशों में से एक थे नेता जी सुभाच चंदर भोष 23 जन्वरी को पूरे देश ने एक अलग अंदाज में उनकी जन्म जन्ति मनाई नेता जी की जन्म जन्ति पर मुझे भारत की आजहादी के संगर्ष में अपना योगदान देने वाले भीरों को समर्पित एक मुजियम संगर्हलाए का उद्गार्टन करने का सौभागी प्राप्त हुआ अब जानते हैं कि लाल किरे के भीतर आजहादी से अब तक कई ऐसे कमरे इमारते बंद पड़ी थी उन बंद पड़े लाल किरे के कमरों को भावत सुंद्र संगर्हायलों में बदला गया है नेताजी सुभाचंद्र बोस और इंडियन नेशनल आर्मी को समर्पित संगर्हाल है याद ए जलिया और 1857 इंडिया फर्स्ट वार अफ इंडिपेंडेंस को समर्पित संगर्हाल है और इस पूरे परिशर को क्रांति मंदीर के रूप में देश को समर्पित किया गया है इन संगर्हालें की एक एक इंट में हमारे गवरोवशाली इतिहास की कुश्बू बसी है संगर्हाले के चप्पे चप्पे पर हमारे स्वाधिंता संगर्हाम के वीरों की गाथाओं को बया करने वाली बाते हमें इतिहास के भीतर जाने के लिए प्रेजित करती है इसी स्थान पर भारत मा के वीर बेटों करनल प्रेम सहगल, करनल गुरुबक्सी धीलों और मेजर जंदर साहनाज खाँ पर अंग्रेज हुकुमत ने मुकदमा चलाया था जब मैं लाल किले में करांती मंदीर में वहां नेता जी से जूड़ी यादों को दर्शन कर रहा था, तब मुझे नेता जी के परिवार के सदश्यों ने एक बहुती खास कैप टोपी भेंट की, कभी नेता जी उसी टोपी को पहना करते थे मैंने संग्रालए में ही उस टोपी को रखवा दिया, जिससे वहां आने वाले लोग भी उस टोपी को देखें और उससे देश भक्ती की प्रेणा ले दरसल अपने नायकों के शावरिय और देश भक्ती को नई पीडी तक बार-बार अलगला गुरूप से निरंतर पहुचाने के हवश्यक्ता होती हैं अभी महिने भर पहले ही 30 दिसंबर को मैंनबान और निकोबार द्रीप गया था एक कारकम में ठीक उसी स्थान पर तिरंगा फैराया गया जहां नेताजी सुभास बोजने 75 साल पहले तिरंगा फैराया था इसी तरह से अक्तुबर 2018 में लाल कीलिये पर जब तिरंगा फैराया गया तो सब पासरी हुआ क्योंकि वहां तो 15 आगस को ही यह परंपरा है यह अवसर था आजाध हीन सरकार के कठन के 75 वर्ष पूरे होने का सुभास बाबु को हमेशा एक वीर सैनिक और कुसल संगठन करता के रूप में याद किया जाएगा एक ऐसा वीर सैनिक जिसने आजाधी के लड़ाई में एहम भूमी का निपाई दिल्ली चलो तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हे आजाधी दूँगा जैसे ओजस्वी नारों से नेताजी ने हर भारतिय के दिल में जगा बनाई कई वर्षों तक यह मांग रही कि नेताजी से जुड़ी फाइलों को सारवजेनिक किया जाए और मुझे इस बात के खुशी है कि हकाम हम लोग कर पाए मुझे वो दीन याद है जम नेताजी का सारा परिवार प्रधान नुत्री निवास आया था हमने मिलकर नेताजी से जुड़ी बहुत सारी बाते की और नेताजी से भाज बोज को सरधानजली अर्पित की मुझे खुशी है कि भारत के महान नायकों से जुड़े कई स्थानों को दिल्ली में विक्सित करने का प्रयास हुआ है चाहे वो बाबा साब आमबेड कर से जुड़ा 26 अलिपूर रोड हो या फिर सरदार पटेल संग्रहाले हो या वो क्रांती मंदीर हो अगर आप दिल्ली आएं तो इन स्थानों को जुरूर देखने जाए मेरे प्यारे देश्वासियों आप जब हम नेता जी सुभाचंद बोज के बारे में चर्चा कर रहे हैं और वो भी मन की बात में हैं तो मैं आपके साथ नेता जी की जिंदगी से जुड़ा एक किस्सा साज़ा करना चाहता हूँ मैंने हमेशा से रेडियों को लोगों के साथ जुड़ने का एक महत्वपुण माध्यम माना है उसी तरह नेता जी का भी रेडियों के साथ काफी गहरा नाता था और उन्होंने भी देश्वासियों से समवाद करने के लिए रेडियों को चुना था 1942 मैं सुभास बाबु ने आजाद हिंद रेडियो के शुरुवात की थी और रेडियो के माध्यम से वो आजाद हिंद फोच के सैनिकों से और देश के लोगों से समवाद किया करते थे सुभास बाबु का रेडियो पर बादचीत शुरू करने का एक अलग ही अंदास था वो बादचीत शुरू करते हुए सबसे पहले कहते थे This is सुभास चंद्रबोच speaking to you over the आजाज हिंद रेडियो और इतना सुनते ही सुरूताओं में मानों एक नए जोश, एक नए उर्जा का संचार हो उरता मुझे बताया गया कि ये रेडियो स्टेशन सापताहिक समाचार बुलेटीन भी प्रसारित करता था जो अंग्रेजी, हिंदी, तमील, बंगला, मराथी, पंजाबी, पस्तों और उर्दू आधी भाषाओं में होते थे इस रेडियो स्टेशन के संचालन में गुझरात के रहने वाले एमार व्यास जी ने बहुती एहम भुमिका निभाई आजाध हिंद रेडियो पर प्रसारित होने वाले कारकम सामानी जन के बीच काफी लोग पुरियत है और उनके कारकमों से हमारे स्वाधिन्ता संगराम के योद्धाओं को भी बहुत ताकत मिली इसी क्रांती मंदीर में एक द्रश कला संग्रहालय भी बनाया गया है भारती अकला और संस्कृती बहुत ही आकरशक तरीके से बताने का प्रहास यह हुआ है संगरहालय में चार एत्यासिक एक्जिबिशन्स है और वहां तीन सदियों पुरानी चार सो पचास से अधिक पेंटिंग्स और आर्टवर्स मौझूद है संगरहालय में अम्रुता शेरगिल, राजारभी वर्मा, अवनिंद्रनाट टैगोर, गगेंद्रनाट टैगोर, ननलाल बोस, जामी निराय, शैलोज मुखर जी जिसे महान कलाकारों के उत्कृष्ट कारियों का बखो भी प्रदसन किया गया है और मैं आप सबसे विशेश रूप से आगरह करूँगा कि आप वहाँ जाएं और गुरुदेव रमिद्रनाट टैगोर जी के कारियों को अवश्य देखें अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ बात कलाकी हो रही है और मैं आप से गुरुदेव टागोर के उत्कृष्ट कारियों को देखने की बात कर रहा हूँ आपने अभी तक गुरुदेव रमिद्रनाट टैगोर को एक लेखक और एक संगीतकार की रुप में जाना होगा लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि गुरुदेव एक चित्रकार भी थे उन्होंने कई विशों पर पेंटिंग बनाई है उन्होंने पशू पक्षियों के भी चित्र बनाए है उन्होंने कई सारे सुन्दर परिद्रश्यों के भी चित्र बनाए है और इतना ही नहीं उन्हों उनकी पैंटिंग देखने वाला खूदी उस पैंटिंग को समझे पैंटिंग में उनके द्वारा दिये गए संदेश को अपने नजरिय से जाने उनकी पैंटिंग को यूरुप के देशों में रूश में और अमेरिका में भी प्रदसित किया गया है मुझे उमीद है कि आप क् कारियों के मार्धम से सद्भाव समानता और सामाजिक सस्वक्तिकरण का संदेश दिया है ऐसे ही एक संथे संत्रविदास 19 फरवरी को रविदास जैनती है संत्रविदास जी के दोहे बहुत प्रसिद्ध है संत्रविदास जी कुछ ही पंक्तियों के मार्धम से बड़ा से बड जाती में जाती हैं जो केतन के पात रैदास मनुस ना जूर सके जब तक जाती न जात जिस प्रकार केले के तने को छीला जाए तो पत्ते के नीचे पत्ता फिर पत्ते के नीचे पत्ता और अंत में कुछ ही नहीं निकलता है लेकिन पूरा पैड़ ही खतम हो जाता है ठिक उसी प्रकार इंसान को भी जातियों में बांड दिया गया है और इनसान रहा ही नहीं है वे कहां करते थे कि अगर वास्तों में भगवान हर इनसान में होते हैं तो उन्हें जाती पंथ और अंज्य सामजिक आधारों पर बांटना उचित नहीं है गुरु रविदास जी का जन्म वारानसी की पवित्र भूमी पर हुआ था संत रविदास जी ने अपने संदेशों के माध्यम से अपने पूरे जीवन काल में स्रम और स्रमिक की अहमियत को समझाने का प्रयास किया ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि उन्होंने दुनिया को स्रम की प्रतिष्ठा का वास्त्विक अर्थ समझाया है वो कहते थे मन चंगा तो कठोती में गंगा अर्थात येदि आपका मन और रदय पवित्र है तो साक्षात इस्वर आपके रुदय में निवास करते हैं संत्र अविदास जी के संदेशों ने हर तपके हर वर्क के लोगों को प्रभावित किया है चाहे चितोड के महराजा और रानी हो ये फिर मेरा बाई हो सभी उनके अनुआई थे मैं फिर एक बार संत्र अविदास जी को नमन करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों कीरण सिदर ने माय गौप पर लिखा है कि मैं भारत के अंतरीक्ष कारकम और उसके भविश्य जुड़े पहलूँआ पर प्रकाश डालू वो मुझसे ये भी चाहते हैं कि मैं विद्यार्थियों से अंतरीक्ष कारकम में रूची लेने और कुछ अलग हटकर आस्मान से भी आगे जाकर सोचने का आगरा करूँ किरण जी मैं आपके इस विचार और विशेश रुप से हमारे बच्चों के लिए दिये गए संदेश की सराहना करता हूँ कुछ दिन पहले मैं अंदाबाद में था जहां मुझे डॉक्टर विक्रम साराभाय की प्रतिमा के अनावरन का सवभागि मिला डॉक्टर विक्रम साराभाय का भारत के अंतरीक्षारकम में एक महत्पण योगदान रहा है हमारे स्पेस प्रोग्रेम में देश के असंखे युवावे ग्यानोका का योगदान है हम इस बात का गर्व करते हैं कि आज हमारे स्टूडंस द्वारा डेवलप किये गए सेटरलाइट्स और साउंडिंग रोकेट्स अंतरिक्स तक पहुँच रहे हैं इसी 24 जन्वरी को हमारे विद्यार्थियों द्वारा बनाया गया कलाम सेट लॉंच किया गया है ओडिसा में युनिवर्सिटे के विद्यार्थियों द्वारा बनाये गये साउंडिंग रोकेट्स ने भी कई किर्तिमान बनाये हैं देश आजाद होने से लेकर 2004 तक जितने स्पेश मिशन हुए हैं लगबूत ने ही स्पेश मिशन के सुरुवात बीते चार वर्षव में हुई है हमने एक ही अंतरिक्ष्यान से एक साथ 104 सेटरलाइट्स लॉंच करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है हम चल्द ही चंद्रियान 2 अभियान के माध्यम से चांद पर भारत के मवजूदगी दर्ज कराने वाले हैं हमारा देश स्पेश टेक्नोलोजी का उप्योग जान माल के रक्षा में भी बखभी कर रहा है चाहे साइकलोन हो या फिर रेल और सडक सुरक्षा इन सब में स्पेश टेक्नोलोजी से काफी सहायता मिल रही है हमारे मच्वारे भाईयों के बीच नाइविक डिवाइस बाटे गए हैं जो उनकी सुरक्षा के साथ साथ आर्थिक तरक्य में भी सहायक है हम स्पेश टेक्नोलोजी का इस्तेवाल सरकारी सेवाओं की डिलिवरी और एकाउंटिबिलिटी को और बहतर करने के लिए कर रहे हैं हाउसिंग फर आल यानि सब के लिए गर इस योजना में 23 राज्यों के करीब 40 लाग घरों को जीओ टैक किया गया है इसके साथ ही मंद्रेगा के तहट करीब 3.5 करोड संपतियों को भी जीओ टैक किया गया हमारे सेटलाइट्स आज देश की बड़ती शक्ति का प्रतीक है दुनिया के कई देशों के साथ हमारे बहतर समन्द में इसका बड़ा योगदान है साथ एशिया सेटलाइट तो एक अनूठी पहल रही है जिसने हमारे पड़ोसी मित्र राष्टों को भी विकास का उपहार दिया है अपनी बेहत कमपेटिटिव लॉंच सर्विस के माध्यम से भारत आज नकेवल विकासिल देशों के बलकि विक्सित देशों के सेटलाइट को भी लॉंच करता है बच्चों के लिए आस्मान और सितारे हमेशा बड़े आकर्षक होते हैं हमारा स्पेस प्रोग्राम बच्चों को बड़ा सोच ने और उन सिमाओं से आगे बढ़ने का आउसर देता है जो अब तक असंभव माने जाते थे यह हमारे बच्चों के लिए सितारों को निहारते रहने के साथ साथ नए-नए सितारों की खोश करने की और प्रेदित करने का वीजन है मेरे प्यारे देशवासियों मैं हमेशा कहता हूँ जो खेले वो खिले और इस बार के खेलो इंडिया में डेर सारे तरोन और युवा खिलाडी खिल के सामने आये है जनवरी महने में पूने में खेलो इंडिया यूद गेम्स में 18 गेम्स में करीब 6,000 खिलाडियों ने भाग लिया जब हमारा स्पोर्ट का लोकल इको सिस्टिम मजबूत होगा यहनि जब हमारे बेज मजबूत होगा तभी हमारी वा देश और दुनिया भर में अपने ख्षमता का सर्वोत्तम प्रदसन कर पाएंगे जब लोकल लेवल पर खिलाडी बेस्ट प्रदसन करेगा तभी वो गलोबल लेवल पर भी बेस्ट प्रदसन करेगा इस बार खेलो इंडिया में हर राज के खिलाडियों ने अपने अपने स्तर पर अच्छा प्रदसन किया है मेडल जीतने वाले कई खिलाडियों का जीवन जबर्दस प्रेणा देने वाला है मुक्के बाजी में युवा खिलाडी आकास गोरखा ने सिल्वर मेडल जीता मैं पढ़ रहा था आकास के पीता रमेश जी पूने में एक कॉंप्लेक्स में बतोर वाच्मेन का काम करते हैं वे अपने परिवार के साथ एक पार्किंग शिड में रहते हैं वहीं मारास की अंडर 21 महिला कबडी टीम की कप्तान सोनाली हेलवी सातारा के रहने वाली है उन्होंने बहुत कम उमर में ही अपने पीता को खो दिया था और उनके भाई वर उनके माने सोनाली के हुनर को बढ़ावा दिया अकसर ऐसा देखा जाता है कि कबडी जैसे खेलों में बेटियों को इतना बढ़ावा नहीं मिलता है इसके बावजूद सोनाली ने कबडी को चुना और उत्कुरूष्ट प्रदर्शन किया आसन सोल के दस सार के अभिनव शौख खेलों इंडिया यूद गेम्स में सबसे कम उम्र के स्वनपदक विजेता है करणा टक से एक किसान की बेटी अक्षता बास्वानी कामती ने बेट लिप्टिंग में स्वनपदक जीता उन्होंने अपनी जीत का स्रे अपने पीता को दिया उनके पिता बेड़गाओं में एक किसान है जब हम इंडिया के निर्मान की बात कर रहे हैं तो वो युवाशक्ति के संकल्प का ही तो न्यू इंडिया है खेलों इंडिया की ये कहानिया बता रही है कि न्यू इंडिया के निर्मान में स्रिप बड़े शहरों के लोगों का योगदा नहीं है बलकि छोटे शहरों, गाउं, कस्वों से आने वाले वावों, बच्चों, यंग स्पॉर्टिंग टालेंज उनका भी बहुत बड़ा योगदान है मेरे प्यारे देश्वाशियों आपने कई सारे प्रतिष्ठीट ब्यूटी कॉंटेक्स के बारे में सुना होगा पर क्या आपने टॉलेट चमकाने के कॉंटेक्स के बारे में सुना है अरे पिछले लगबग एक महने से चल रहे इस अनोखे कॉंटेक्स में पच्चास लाग से अधिक सोचालयों ने हिस्सा भी लिया है इस अनोखे कॉंटेक्स्ट का नाम है स्वच्छ सुन्दर सौचालाई। लोग अपने सौच्छ रखने के साथ साथ उसे रंग रोगान करके कुछ पेंटिंग्स बना कर सुन्दर भी बना रहे हैं। आपको कश्मीर से कन्याकुमारी कच्छ से कामरूप तक की स्वच्छ सुन्दर सौचालाई की डेर सारी फोटोस सोचल मीडिया पर भी देखने को मिल जाएगी। मैं सभी सरपंचों और ग्राम प्रधानों से अपनी पंचायत में इस अभ्यान का नेतुरत्व करने का आहवान करता हूँ। अपने स्वच्छ सुन्दर सौचाले की फोटो को हैश्टेग माय इज्जदगर के साथ सोचल मीडिया पर जरूर शेर करें। साथियों, दो अक्तूबर 2014 को हमने अपने देश को स्वच्छ बनाने और खुले में सौच से मुक्त करने के लिए एक साथ मिलकर एक चिर्स मरेनिया यात्रा शुरू की थी। भारत के जन जन के सहयोग से आज भारत दो अक्तूबर 2019 से काफी पहले ही खुले में सौच मुक्त होने की और अग्रसर हैं जिससे की बापू को उनकी एक सो पचासवी जैन्ती पर उन्हें स्रधाजली दी जा सके। स्वच्य भारत की इस चिर्स मरेनिय यात्रा में मन की बात के स्रोताओं का भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। और इसलिए तो आप सबसे यह बात साजा करते विए खुशी हो रही हैं कि पाँच लाग पचास जार से अधिक गावों ने और छे सो जीलों ने स्वयम को खुले में सौच मुक्त गोशित कर दिया है। और ग्रामेड भारत में स्वचता कवरेज 98% को पार कर गया है। और करीब 9 करोड परिवारों को सवचाले की सुविधा उपलब्द कराई गई है। मेरे नन्य मुन्य साथियों परिक्षाओं के दिन आने वाले हैं। हिमाचल प्रदेश की निवासी अन्शुल शर्मा ने मैं गवपर लिखा है कि मुझे परिक्षाओं और एक्जाम वारियस के बारे में बात करनी चाहिए। अन्शुल जी यह मुद्दा उठाने के लिए आपको धन्यवाद। हाँ, कई परिवारों के लिए साल का पहला हिस्सा एक्जाम सीजन होता है। विद्यार्ति उनके माता पिता से लेकर सिक्षक तक सारे लोग परिक्षाओं से सम्मध्दित कारियों में व्यस्त रहते हैं। मैं सभी विद्यार्तियों उनके माता पिता और सिक्षकों को सुब कावनाय देता हूं। मैं इस विशे पर आज मन की बात के इस कारकम में चर्चा करना जरूर पसंद करता लेकिन आपको यह जानकर प्रसंदता होगी कि मैं दो दिन बाद ही है 29 जनवरी को सबेरे 11 बजे परिक्षा पे चर्चा कारकम में देश भर के विद्यार्थियों के साथ बाचित करने वाला इस बार स्टूडंस के साथ साथ parents और teachers भी इस कारकम का हिस्सा बनने वाले हैं और इस बार कई अन्य देशों के स्टूडंस भी इस कारकम में भाग लेंगे इस परिक्षा पे चर्चा में परिक्षाओं से जुड़े सभी पहलूँँ विशेश रूपसे stress-free exam怎麼 any तनाव लोगों से इन्पूट और आइडिया भेजने का आगरक किया था और मुझे बहुत खुशी है कि माय गौव पर बड़ी संख्या में लोग अपने विचार साजा कर रहे हैं इन में से कुछ विचारों और सुझावों को मैं निश्चित तोर पर टाउन हॉल प्रोग्राम के दोवार आपके सामने रखूंगा आप जरूर इस कारकों का हिस्सा बने सोशल मीडिया और नमो एप के माद्यम से आप इसका लाइव टेलिकास भी देख सकते हैं मेरे प्यारे देश्वाशियों तीस जन्वरी पुझ्य बापु की पुण्यती थी है ग्यारा बजे पुरा देश सहीदों को स्रधांजली देता है हम भी जहां हो दो मिनिट शहीदों को जरूर स्रधांजली दे पुझ्य बापु का पुण्य स्मरन करे और पुज्य बापु के सपनों को साकार करना, नए भारत का निर्मान करना, नागरिक के नाते अपने कर्तवियों का निर्भा करना, इस संकल्प के साथ आओ, हम आगे बढ़ें, 2019 की सियात्रा को सफलतापुर्व आगे बढ़ाएं, मेरी आप सबको बहुत बहुत शुब कामन हैं, बहुत बहुत धन्यवाद. झाल एफ ले लो नागरें, झाल वा दो नागरें, बहुत बहुत अपने के साथ जाएंवाद.